आज के डेट में टीवी ऑन करते ही न्यूज चैनलों पर लूट, छिनतई और चोरी की घटनाओं जैसी खबरों की भरमार देखने को मिलती है। कहीं ज्वेलरी शॉप को लूट लिया जाता है तो कहीं मोबाइल दुकानों में चोरी की खबरें। यहाँ तक कि ये भी देखने को मिलता है कि सुरक्षा के लिहाज से लगाए गए सीसीटीवी तक को चोर और लुटेरे उखाड़ ले जाते हैं। इस आंख बंद और डिबिया गायब होने वाले जमाने में अगर हम आपको कहें कि अपने देश में एक ऐसा भी राज्य है जहां दुकानें तो है, सामानें भी बिक रही हैं, लेकिन बेचने के लिए दुकानदार नहीं, फिर भी आज तक यहाँ किसी भी दुकानों में चोरी की घटना नहीं घटी, तो शायद ही आपको ये बात हजम हो, लेकिन ये सोलह आने सच है। तो चलिए आपको बताते हैं कि अपने देश के उस राज्य और वहां के दुकानों के बारे में। मिजोरम के ऐजवाल से कुछ किलोमीटर दूर पर एक छोटा शहर बसा हुआ है जिसका नाम है सेलिंग। इस शहर की खासियत जो सुनने में शायद आपको अटपटा लगे, लेकिन यहाँ नगहा लो डावर संस्कृति नाम की एक मान्यता का पालन किया जाता है, जिसके तहत यहाँ हाईवे पर सड़क के किनारे छोटी दुकानें तो बनाई जाती हैं, मगर उन दुकानों में कोई दुकानदार नहीं होता है, जिसके जरिए यहाँ के लोग सिर्फ सामान ही नहीं बांटते बल्कि ज्ञान भी बांटते हैं। इस दुकानों की चर्चा सोशल मीडिया पर अक्सर होती है। दुकानें भरोसे के आधार पर चलती हैं और लोग एक दूसरे के अंदर भरोसे की भावना को जगाना चाहते हैं। इस दुकानों में फल, सब्जियां, मछली आदि जैसी खाने की चीजें बिकती हैं। उसके बगल में रेट लिखा होता है, जिसे भी सामान खरीदना होता है वो उतने रुपए दुकान में रखे थैले में रख देता है और फिर वहां से चीजें ले जाता है। रिपोर्ट्स के अनुसार इन दुकानों को चलाने वाले दुकानदार गरीब किसान होते हैं, जिन्हें अपना घर चलाने के लिए खेती भी करनी पड़ती है। अब ऐसे में अगर वो दुकानदार दुकान में बैठेंगे तो खेती के लिए उनके पास समय नहीं बचेगा। बस इसी वजह से वो दुकानों पर नहीं बैठते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि आज तक इन दुकानों पर कभी भी चोरी नहीं हुई है। ये दुकानें और इन दुकानों के मालिक आज की डेट में काफी अच्छी मिसाल हैं। यह दुकानें केवल विश्वास के नींव पर टिकी है। एक बार सोच कर देखिए कि जहां देश के कुछ जगहों पर दिन दहाड़े सरेआम दुकानें लूट ली जाती है, वहीं इस देश में इस तरह की दुकानें भी मौजूद हैं। इस तरह की दुकानें इस बात का सबूत है कि दुनिया में आज भी ईमानदार लोग मौजूद हैं और भरोसा करने से दुनिया जीती जा सकती है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। आपके लिए जानकारी लिखी हमारे सहयोगी प्रणव ने। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।